दोस्तों, आज चर्चा करेंगे, टॉपिक है renal replacement therapy, short में RRT कहते हैं हम इसे। हम किडनी के डॉक्टर हैं, किडनी स्पेशलिस्ट हैं, तो किडनी के मरीज देखते हैं। तो किडनी के मरीज दो किस्म के होते हैं, AKI जो किडनी अचानक खराब हो गई, कम समय में खराब हो गई, CKD chronic kidney disease जो पुरानी बीमारी गुर्दे की होती है उसे CKD कहते हैं। अब चाहे AKI का रोग हो या CKD का रोग हो, डिजीज़ पुरानी हो या नई, किडनी जब फेल हो जाती है तो किडनी के 5 वाइटल फंक्शन होते हैं बॉडी में, जिनकी वजह से बॉडी रहती है। सबसे पहला फंक्शन किडनी का एक्सक्रीशन, हिंदी में कहते हैं उत्सर्जन। एक्स्ट्रा वाटर एंड जो मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट्स, जो रोज़मर्रा की जो टॉक्सिक प्रोडक्ट्स हैं हमारी बॉडी में जमा हो जाते हैं, उनको निकालना, इसे कहते हैं एक्सक्रीशन। पहला काम है एक्सक्रीशन। सब जानते हैं कि किडनी यूरिन बनाती है और यूरिन के द्वारा बॉडी का जो एक्स्ट्रा एक्युमुलेटेड वाटर है वो और जो मेटाबॉलिक वेस्ट पैदा हुए हैं रोज़मर्रा की क्रियाओं से, उनको निकालने को एक्सक्रीशन कहते हैं। बट किडनी का काम यहाँ ख़त्म नहीं हो जाता। किडनी के इसके अलावा 4 और बड़े इंपॉर्टेंट फंक्शन हैं जो आम आदमी को पता नहीं होते। मेंटेनेंस ऑफ ब्लड, खून की मात्रा का बनना। हमारा खून खून की मज्जा में, बोन मैरो में बनता है। आपने सुना होगा कि ब्लड का निर्माण जो होता है, RBC का निर्माण जो होता है, वो बोन्स के अंदर जो मैरो होती है, मज्जा, उसके अंदर होता है। बट खून की सेल्स को, RBC को सबसे आखिरी स्टेज में पहुंचाने वाला काम जो होता है वो किडनी का होता है। तो किडनी एनीमिया को रोकती है, एनीमिया से बचाव करती है, खून के बनने में आखिरी स्टेप की तरह रोल निभाती है। अगर किडनी फेल हो गई तो एनीमिया हो जाता है, और ये एनीमिया मामूली आयरन या फॉलिक एसिड या विटामिन की गोलियों से ठीक नहीं होता। एक किडनी का हार्मोन होता है इरिथ्रोपोइटिन। इरिथ्रोपोइटिन के बूते पे ही हमारी RBC mature होती है, और अगर किडनी फेल हो गई तो फिर एनीमिया जो है इरिथ्रोपोइटिन के बगैर ठीक नहीं होगा। तो ये किडनी का सेकंड फंक्शन है, to keep blood intact, haemoglobin का बना के रखना। ये आम आदमी को पता नहीं होता। थर्ड काम is bones को इंटैक्ट रखना। हमारे बॉडी में जो हड्डियां हैं, जो बोन्स हैं, कैल्शियम, फास्फोरस, दुनिया भर के विटामिन डी हम खाते रहते हैं अपनी हड्डियों को मजबूत और ठीक ठाक बनाए रखने के लिए। लेकिन किडनी अगर ठीक नहीं है तो आप कितना भी कैल्शियम और विटामिन डी किसी भी तरह का खा लीजिए, लगवा लीजिएगा, जो किडनी में विटामिन डी का जो एक्टिवेशन का जो काम होता है, किडनी हमारी एक बड़ा इंपॉर्टेंट काम करती है कि विटामिन डी का जो लास्ट स्टेज होता है, मीन्स एक्टिव फॉर्म जो बनती है विटामिन डी की, जो भी हम खाते हैं पीते हैं, और विटामिन डी का जो रियल फॉर्मेशन होता है वो किडनी ही करती है। और किडनी फेल हो गई तो विटामिन डी का एक्टिवेशन भी नहीं होगा, तो ये सारी प्रक्रिया बेकार, तो हड्डियों की बीमारी बन जाती है, जिसे कहते हैं renal bone disease. Means kidney के पेशेंट में हड्डियां भी खराब हो जाती हैं। ये दूसरा फंक्शन है। तीसरा फंक्शन है कि बॉडी में विभिन्न इलेक्ट्रोलाइट्स, ये जितने भी हमारे मैटर्स होते हैं, sodium, potassium, calcium, phosphorus, acid base, इनका मेंटेनेंस भी तो किडनी का काम होता है।
तो ब्लड प्रेशर का मेंटेनेंस किडनी का सबसे इंपॉर्टेंट काम है, बॉडी में ब्लड प्रेशर को बना के रखना। मीन्स ब्लड प्रेशर किसी का हाई है या लो है, ये और बातों के अलावा किडनी पे भी डिपेंड करता है। किडनी ठीक नहीं है तो ब्लड प्रेशर ठीक हो नहीं सकता। हमारे हर किडनी के पेशेंट में ब्लड प्रेशर एक बहुत बड़ी समस्या होती है। तो जस्ट टू इन्यूमरेट, किडनी के एक्सक्रीशन के अलावा चार इंपॉर्टेंट काम और हैं। तो जाहिर है जब किडनी फेल होगी, चाहे वो AKI की वजह से फेल हो या वो CKD की वजह से फेल हो, तो बॉडी का काम चलने से रहा, जीवन खतरे में पड़ जाएगा। मीन्स बॉडी में पानी जमा हो जाएगा, बॉडी में मेटाबॉलिक वेस्ट जमा हो जाएंगे, पेशेंट बेहोश हो सकता है, खाना छोड़ देगा, भूख खत्म हो जाएगी और एनीमिया हो जाएगा, बीपी बढ़ जाएगा और विटामिन डी की वजह से हमारी हड्डियों में और मांसपेशियों में दिक्कतें आ जाएंगी। ये सारे काम किडनी के रिप्लेस आर्टिफिशियल तरीके से नहीं किए जा सकते। तो हमारे यहाँ एक टर्म है कि किडनी जब फेल हो जाए तो हमें किडनी के फंक्शन को रिप्लेस करना है to keep the patient alive and intact. तो इसे कहते हैं renal replacement therapy, RRT, means kidney function को रिप्लेस करना बाय आर्टिफिशियल मीन्स। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आर्टिफिशियल मीन्स है जो किडनी के पेशेंट में हम लगाते हैं to replace the lost kidney functions is dialysis. आपने सुना होगा डायलिसिस होती है। तो डायलिसिस कोई नेचुरल प्रक्रिया नहीं है, ये एक आर्टिफिशियल प्रक्रिया है जिससे हम क्या करते हैं, पेशेंट के ब्लड को निकाल करके और फिल्टर के थ्रू पास करके तो उस बॉडी में से एक्स्ट्रा वेस्ट और एक्स्ट्रा पानी और जो एसिड बेस इम्बैलेंस है उसको ठीक करने की एक आर्टिफिशियल प्रक्रिया डायलिसिस होती है। तो शुरू में कोई भी पेशेंट CKD का हो या AKI का हो, अगर वो किडनी की डिजीज़ की वजह से जान के खतरे में आ गया है तो उसके फंक्शन को रिप्लेस करने के लिए हमें डायलिसिस का सहारा लेना पड़ता है। ये डायलिसिस दो तरह की होती है आमतौर पर। एक होती है हीमोडायलिसिस, मीन्स ब्लड को निकाला, फिल्टर किया, भेज दिया। एक होती है पेरिटोनियल डायलिसिस, मीन्स पेट में नली डाल दी और पेट के अंदर पानी डाला विशेष किस्म का, और वो पानी के थ्रू जो है बॉडी के ब्लड के पॉइजन को निकाला, पानी निकाला। इसे कहते हैं PD, उसे कहते हैं HD, इसे कहते हैं PD, haemodialysis and peritoneal dialysis. अब हीमोडायलिसिस भी अगर देखो आप तो आमतौर पर जो आपने डायलिसिस सुनी होगी वो कहते हैं सेंटर वाली डायलिसिस। मीन्स आप एक सेंटर पे जाएंगे, माने मणिपाल अस्पताल में आए, डायलिसिस में आए, अपॉइंटमेंट लिया, डायलिसिस कराई, चले गए। इसे कहते हैं सेंटर डायलिसिस। लेकिन आजकल होम डायलिसिस भी होने लगी है। मेरा मतलब एक नया रूप है कि भाई पेशेंट के घर में ही डायलिसिस सेटअप लगा दिया गया। जिन पेशेंट को बार बार डायलिसिस की जरूरत पड़ती है वो बार बार नहीं आना चाहते, अगर if they can afford financially तो डायलिसिस का सेटअप घर में ही लग जाता है छोटी लेवल पे, और वो उसे कहते हैं home dialysis, home haemodialysis, HHD। तो आमतौर पे जो डायलिसिस आपने सुनी होगी वो सेंटर पे डायलिसिस सुनी होगी। कुछ वेल ऑफ पेशेंट जो अफोर्ड कर सकते हैं, जिनको बार बार सेंटर पे आना पॉसिबल नहीं लगता है या जो दूर रहते हैं, उनके लिए होम डायलिसिस का कंसेप्ट भी आ गया।
एक नया टर्म है नॉक्टर्नल हीमोडायलिसिस। मीन्स आमतौर पर डायलिसिस आपने सुनी होगी 4 घंटे की होती है, हफ्ते में 2 बार आइए, 3 बार आइए, चले जाइए। लेकिन ये डायलिसिस की एफिशिएंसी इतनी ज़्यादा नहीं होती। To make it more efficient एक नया कंसेप्ट है, उसे कहते हैं नॉक्टर्नल हीमोडायलिसिस। मीन्स पेशेंट दिन भर के पूरे काम करके, ऑफिस ऑफिस अटेंड करके, सारे काम करके डायलिसिस सेंटर में रात को आएगा और रात को आके सो जाएगा कंफर्टेबल तरीके से, और 12 घंटे तक रात भर उसकी डायलिसिस स्लो तरीके से चलती रहेगी। तो इसे कहते हैं नॉक्टर्नल हीमोडायलिसिस। इससे डायलिसिस की एफिशिएंसी बढ़ जाती है। So there are so many ways by which we replace the kidney functions in a person where kidneys are lost. तो इसे RRT कहते हैं। बट इस RRT से आर्टिफिशियल तरीके से जो आप रिप्लेसमेंट करते हैं, किडनी के सारे फंक्शन रिप्लेस नहीं कर पाएंगे आप। आप बेसिकली क्या रिप्लेस कर रहे हैं? आप एक्सक्रीशन वाला पार्ट रिप्लेस कर रहे हैं। मेरा मतलब जो उत्सर्जन वाला पार्ट है कि भाई पानी निकालना, मेटाबॉलिक वेस्ट जो जमा हो गए उनको निकालना, या थोड़ा एसिड बेस और इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस जो है उसको ठीक करना। लेकिन what about anaemia, what about bone disease, what about hypertension, ये काम आर्टिफिशियल तरीके से रिप्लेस नहीं किए जा सकते। इसलिए डायलिसिस पेशेंट्स को और भी कई तरह की दवाइयां साथ में देनी पड़ती हैं to keep these functions in balance. तो एक बार डायलिसिस अगर हो गई तो ये एक तरीका है हमारा आर्टिफिशियल तरीके से किडनी रिप्लेसमेंट देने का। जो फाइनल नेचुरल तरीका है, अगर आदमी डायलिसिस से हटना चाहे तो जो नेचुरल तरीका किडनी के फंक्शन को रिप्लेस करने का है, which is more physiological, which is more complete, better than dialysis, is renal transplantation. Means अगर हो सकता है तो गुर्दे का प्रत्यारोपण करा दिया जाए, इसे कहते हैं किडनी ट्रांसप्लांटेशन। तो broadly speaking RRT is dialysis followed by renal transplantation if possible. Thank you.